बुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स क्लास सेवेंथ के लिए मैस है इक्सराइज 4.3 एक्स्पोनेंट का लास्ट इक्सराइज है इसमें एक्स्पोनेंट का यह लास्ट इक्सराइज है और इसमें राइट दा फॉलोइंग नंबर्स इन स्टेंडर्ट फ़र्ब जो नंबर दिया गया है उसको स्टेंड़ फ़र्ब में जाते हैं कि दिस्मल के बाद जितना भी नमबर आता उसों काउंट करते हैं तो यहां पर 657 लीग करके और नीचे हम लिखते हैं 10 जितना यह नमबर है उतना पाउन हो जाएगा यानी एक और यहां पर इसके स्टेट में 10 तुदी पाउर 15 है अब नीचे जो 10 तुदी पाउर 11 है उसको उपर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा और यहां पर वन डिस्मल यहां पर देखना है कि इस वन डिस्मल है 6.57 इसको करने के लिए अगर 6 पर पॉइंट बैठाते हैं इसका मतलब उतना जिरो बैठाना जोड़े तो यहां पर 6.57 इंटू 10 एसक्वार एक भी सालेट तुदी इसको हम 100 कर सकते हैं क्योंकि जब इसमें मुल्किप्लाइ करेंगे तो 657 पर आएगा और यहां पर 10 तुदी पावर 15 था नीचे वाला 11 इंदी 15 माइनस 11 कर देंगे अब आफका यह स्रिंडर्ड उतने होने जा रहा है 6.57 इंटू 10 तुदी पावर 2 क्लियर इंटू 10 तुदी पावर 15 में से 11 को क्या कर देंगे लेस कर देंगे तो इतना मचेगा 4 अब यह 10 तुदी पावर 2 और 10 तुदी पावर 4 तुनों आइड जायागा यह आपका एंसर होगा 6.57 इंटू 10 तुदी पावर 6 यह आपका एंसर होगा तो इस परसे हम इसमें कोस्टन नंबर 1 का टोटल का टोटल कोस्टन सर्व कर सकते हैं है ठीक है अब बी नंबर कुस्टन में जस्टिस के नीचे भी नंबर कुस्टन में आपका एक स्वेस्ट फॉलोइंग नंबर्स इंदे यानि उसको एक्सपाइνड करके लिखना है यानि ये जह नंबर दिया घया है उसको फैलाकर लिखना इस तरह सेंसे मूरें ये यो बन सकता है और बन सकता है और बलस देम लिए ‫ अल्रेडी स्टेंडर फर्म में दिया गया है और आज विजुवल फर्म में देना है तो आप बना सकते हो तो इस तरह से आपका यह कोस्टन कम्प्लीट हुआ इसी अधार पर आप वह से लेकर डी तक बनाएंगे फिर कल कल आपका यह एक्सरसाइज फिर से एक बार रिपीट कर देंगे जो नीचे वाला कोस्टन है कल सल्व होगा इस तरह से आपका 4.3 कम्प्लीट हुआ थैंक्यू